हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा National Achievement Survey के बारे में। देखिए दोस्तों, पहले आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा आखिर ये NAS क्या है, अभी इसको हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, ये जो सर्वे है इसकी क्या रिपोर्ट आई है और किस तरीके के इससे रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं, जो इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोगों को पता ही होने चाहिए, ये सब मैं डिस्कस करूंगा। ओके, अगर दोस्तों आप लोगों को कोई डाउट होता है, ओके, किसी टॉपिक में कहीं पर, या फिर आपके पास कोई सजेशन है हमारे लिए, तो इन सबको आप ज़रूर बताइएगा। कमेंट सेक्शन में आप अपने डाउट वगैरह सजेशन को लिख सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं। अब बिना टाइम वेस्ट करे चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं NAS के बारे में। लेकिन उससे पहले बता दूं कि इस बार Unacademy की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही है। काफ़ी सारे टॉपर्स दोस्तों Unacademy से हमें देखने को मिलते हैं। मेंस का मेंटरशिप प्रोग्राम दोस्तों 2022 वाले बच्चों के लिए लाया गया है, आप जाके एनरोल कर सकते हैं। उसमें 20% का डिस्काउंट है, 8 जून तक आप कह सकते हैं ये ऑफर अवेलेबल रहेगा। STUDY IAS code use करके आप लोग को 10% का और इस डिस्काउंट मिलेगा। 2 साल या फिर उससे ज़्यादा का अगर आप लोग यहाँ पे परचेज करते हैं तो आप लोगों को मिलता है C S C assure. इसका मतलब जब तक आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता है Unacademy आपके साथ है। हमारा कोड यूज़ करके आप बेनिफिट ले सकते हैं। 8 जून और 15 जून को नए बच्चे स्टार्ट हैं 2023 वाले बच्चों के लिए, वो जाके एनरोल कर पाएंगे। और दोस्तों डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग सेशन है आप सभी लोगों के लिए, इस पर भी आप बेनिफिट ले सकते हैं। 0% की ई एम आई अवेलेबल है आप सभी लोगों के लिए, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं, अगर उन्हें दिक्कत है तो वो इसका बेनिफिट भी ले पाएंगे। अब देखिए, हमें यहाँ पता लगता है, आप कह सकते हैं अभी रिसेंटली ये रिलीज़ हुई है, जो लेटेस्ट National Achievement Survey है उसको यहाँ रिलीज़ करा गया है। और जो पहला एडिशन था दोस्तों इसका NAS का, ये हमें 2001 में देखने को मिला था। उसके बाद फिर अब ये हमें देखने को मिलते आ रहा है एनुअली। पीरियोडिक एक्सरसाइज दोस्तों जो कि यहाँ पे ब्रॉडली अल्टरनेटिव ईयर्स को मॉनिटर करती रहती है कि हमारी कंट्री का जो school education system है वो किस तरीके से काम करता है। ओके, जो डिज़ाइन है वो Ministry of Education के साथ हमें देखने को मिली है, along with NCERT, National Council for Educational Research and Training के साथ। ऑब्जेक्टिव की बात करें दोस्तों तो ये प्रोवाइड करती है एक लर्निंग आउटकम्स और की सब्जेक्ट जो हैं जो कि हमें देखने को मिलते हैं at the end of third class हो गया, फिफ्थ, एट्थ और टेंथ क्लास के एंड पर। ये जो क्लासेस हैं दोस्तों जनरली इन्हें मार्क किया जाता है इंपॉर्टेंट स्टेज किसी भी जो बच्चा है उसके cognitive abilities पर। तो ये सारी डेवलपमेंट पे ध्यान देते हैं, इसीलिए आप कह सकते हैं इनके ही एंड पे आप कह सकते हैं वो आउटकम्स लिए जाते हैं।
की फाइंडिंग के बारे में अगर बात करें 2021 के NAS के बारे में, तो अगर कंपेयर करते हैं 2017 के साथ, तो जो नेशनल एवरेज स्कोर आया है स्टूडेंट का अक्रॉस द सब्जेक्ट, वो दोस्तों हमें यहाँ पे ड्रॉप देखने को मिला है अप टू 47 मार्क्स तक। क्लास थ्री का जो बच्चा है उसका एवरेज स्कोर जो आता है स्टूडेंट का लैंग्वेज में, मैथ्स में, इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंटल साइंस में, ये हमें ड्रॉप होता हुआ देखने को मिलता है। क्लास फिफ्थ का अगर स्कोर की बात करें लैंग्वेज, मैथ और ईवीएस के अंदर, ये भी ड्रॉप हुआ है। क्लास एट में अगर नेशनल एवरेज की बात करें तो language, math, science, social science ये भी डाउन होते हुए दिखाई देते हैं। और क्लास टेंथ का अगर बात करें वहाँ पर भी हमें ड्रॉप होता हुआ दिखाई देता है हर एक सब्जेक्ट में। मॉडर्न इंडिया लैंग्वेज हो गया, मैथ्स हो गया, साइंस, सोशल साइंस हो गया, इन सब में ड्रॉप होता हुआ दिखाई देता है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो एक अच्छी रिपोर्ट नहीं मानी जाती है, क्योंकि एक अच्छा फाइंडिंग नहीं मिली हमें, एक अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता हमें। हर एक बच्चा स्कोर कम कर रहा है, एवरेज कम आ रहा है। आप लोगों ने देखा होगा टॉपर्स निकलते हैं, पर ऑन एन एवरेज एक क्लास में अगर पचास बच्चे हैं तो उनमें से कितने बच्चे हैं जो यहाँ पे अपना स्कोर बढ़ा रहे हैं, वो डिसाइड करता है कि आखिर किस तरह की पढ़ाई हो रही है, ना कि आप कह सकते हैं उन बच्चों से कि जो एक दो बच्चे हैं जो टॉप मार रहे हैं उनसे डिसाइड होगा। यहीं पे बात करें अगर हम लोग तो काफ़ी ज़्यादा रीजनल, जेंडर और कम्युनिटी वाइज वेरिएशन भी हमें देखने को मिला है। पंजाब और राजस्थान को छोड़ के जो परफॉर्मेंस है हर एक स्टेट की, वो हमें डिक्लाइन होते हुए दिखाई पड़ती है 2017 लेवल से। यहाँ पे दोस्तों कोई मार्क डिफरेंस नहीं है स्कोर का बॉयज़ के लिए और गर्ल्स पर, पर काफ़ी सारे वेरिएशन है जो कि हमें कम्युनिटीज़ पे देखने को ज़रूर ही मिलते हैं। अगर इसके इम्प्लीकेशन के बारे में बात करते हैं फाइंडिंग के, तो NAS की फाइंडिंग आप कह सकते हैं हाईलाइट करती है कि यहाँ पे कितनी ज़्यादा ज़रूरत है एक अर्जेंट इंटरवेंशन का कि हम लोग जो हमारा फाउंडेशनल लर्निंग लेवल है इसको इम्प्रूव करें। यहाँ पे दोस्तों आप लोग को ये और बता दूं मैं कि ये मदद करेगा कि हम लोग अनरेवल कर पाएँ जो गैप्स आता है लर्निंग में उसको सपोर्ट कर पाएँ स्टेट और यूटी गवर्नमेंट्स को कि वो डेवलप कर सके लॉन्ग टर्म, मिड टर्म और शॉर्ट टर्म के जो इंटरवेंशंस हैं, जिससे कि जो लर्निंग लेवल है उसको इम्प्रूव कर सक, करा जा सके। NAS की जो फाइंडिंग है दोस्तों ये साथ ही मदद करती है कि जो हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग है टीचर्स की, ऑफिशियल्स की, ये सभी आप कह सकते हैं इन्वॉल्व रहती है अगर हमें एजुकेशन देनी हो तब। तो ना ही केवल बच्चा ज़रूरी होता है पढ़ाई के लिए, पर टीचर कैसे मिल रहे हैं क्योंकि वो उन्हें पढ़ाएंगे, ऑफिशियल्स कैसे हैं, किस तरीके के यहाँ पे आप कह सकते हैं जो इन्वायरमेंट है उनका वो कैसा है, ये सब डिसाइड करता है कि आखिर जो बच्चा है वो कितना अच्छा परफॉर्म करेगा या नहीं करेगा। ओके, तो दोस्तों ये अभी रिसेंटली रिपोर्ट आई थी इसलिए आप लोगों के लिए वीडियो आ गई है। आई होप कि आपको जो चीज़ें हैं वो कुछ समझ में आई होंगी। शॉर्ट वीडियो थी पर इंपॉर्टेंट थी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइंडिंग हमें देखने को मिलती है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सर्वे है जिससे कि हमें हमारे एजुकेशन सिस्टम के बारे में पता लगता है। अगर आपके पास अब भी कोई डाउट है तो उसको ज़रूर पूछिएगा मुझसे, मैं अपनी कोशिश करूंगा कि आपके सब डाउट्स को क्लियर कर सकूं। ओके, और आप लोग को कोई भी दिक्कत ना देखने को मिले। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। टिल देन दोस्तों, take care and have a nice day.